om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 24 january 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया और लवलीन स्थिति का अनुभव करो के लिए जो पॉइंट दिया उसका मनन करेंगे। बाबा आज वरदान में बोले, कर्म करते हुए न्यारी और प्यारी अवस्था में रहे, हल्केपन की अनुभूति करने वाले कर्मातीत भव। आज बाबा हम बच्चों को कर्मातीत भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, कर्म करते हुए न्यारी और प्यारी अवस्था में रहे, हल्केपन की अनुभूति करने वाले कर्मातीत भव। डिटेल में बाबा बोले, कर्मातीत अर्थात न्यारा और प्यारा। कर्म किया और करने के बाद ऐसा अनुभव हो जैसे कुछ किया ही नहीं, कराने वाले ने करा लिया, ऐसी स्थिति का अनुभव करने से सदा हल्कापन रहेगा। तो बाबा कर्मातीत स्थिति अर्थात न्यारी प्यारी स्थिति बनाने के लिए बाबा कह रहे हैं कि कर्म करो, कर्म के संबंध में आओ, कर्म का बंधन तुम्हें अपनी ओर ना आकर्षित करे, इसलिए सदा इस स्मृति से कर्म करो कि करावनहार ने कर्म करा लिया और हम करके हल्के हो गए। अर्थात ट्रस्टी बनकर हर कर्म में आना है, इन कर्मेंद्रियों का आधार लेना है और कर्म करके इन कर्मेंद्रियों से न्यारे प्यारे अव्यक्त स्थिति में स्थित हो जाना है। तो न्यारी और प्यारी स्थिति, हल्कापन, कर्मातीत स्थिति, जिसके लिए बाबा कहते कर्म के कर, कर्म के बंधन से न्यारे उपराम। सदा इस स्मृति के साथ कर्म करना है कि करावन हार कोई और करा रहा है, हम निमित्त बनकर कर रहे हैं, हम बाबा ने हमें निमित्त बनाया है इस विश्व कल्याण अर्थ के लिए। तो यह जो हमारा मर्जी वजन में इस मरजीवा जन्म में जो भी हम कर्म करते हैं सब सेवा अर्थ करते हैं। तो यही स्मृति हमें हल्का न्यारा प्यारा कर्मातीत के करीब ले जाएगी। आगे बाबा बोले, कर्म करते तन का भी हल्कापन, मन की स्थिति भी हल्कापन, जितना ही कार्य बढ़ता जाए उतना हल्कापन बढ़ता जाए। कर्म अपनी तरफ आकर्षित ना करे, मालिक होकर कर्मेंद्रियों से कर्म कराना और संकल्प में भी हल्केपन का अनुभव करना, यही कर्मातीत बनना है। तो बाबा ने हम बच्चों को कर्मातीत बनने की गुह्य परिभाषा बताई कि कर्म में आना, कर्मेंद्रियों द्वारा कर्म करना, पर संकल्प में भी आकर्षण न हो, संकल्प में भी हल्केपन का अनुभव करना। जैसे कि हम कोई कर्म करते हैं और कर्म करके न्यारे हो जाते हैं, हल्के हो जाते हैं कि वह कर्म हमने करा ही नहीं। तो ऐसे ही बाबा अभी हमें बच्चों को अंतिम स्थिति, कर्मातीत स्थिति को प्राप्त करने की युक्ति बता रहे हैं। संबंध में आओ, कर्म में आओ, कैसी भी परिस्थिति का प्रयोग करो, पर खुद को सदा न्यारा रखो कि मैं करावनहार आत्मा हूं, इन कर्मेंद्रियों का आधार लेकर पार्ट बजा रही हूं और पार्ट मेरे पिता द्वारा मुझे दिया गया है। तो सारा बोझा पिता परमात्मा पर देकर कर्म के फल की इच्छा से उपराम रहकर सदा न्यारे और प्यारे रहने की यही युक्ति है। कोई भी कर्म करते कर्म से न्यारे रहना, उसके फल की इच्छा से मुक्त रहना, तो ही हम कर्मातीत स्थिति के करीब पहुंच सकते हैं। तो बाबा ने कहा कि कर्म करो, संबंध में आओ, संपर्क में आओ, पर फिर भी न्यारा हल्कापन, संकल्प भी हल्के हों, संकल्प में भी किसी के प्रति आकर्षण ना हो, कर्म का बंधन ना हो। सदा यही स्मृति रहे कि मैं मेहमान आत्मा हूं, मुझे पिता ने एडॉप्ट किया है कर्म कराने के लिए और मैं कर्म करके और न्यारी। जिस प्रकार हमारे पिता परमात्मा की सदा महिमा रही है, न्यारा और प्यारा।
तो ऐसे ही जब निराकारी अवस्था में स्थित होना है तो न्यारा प्यारा हल्का पिता परमात्मा के समान रहना है। और जब देह का आधार लेना है तो सदा ब्रह्मा बाप की स्मृति हो कि ब्रह्मा बाप ने साकार में रहते अव्यक्त फरिश्तेपन की अनुभूति कराई, कर्मातीत स्थिति को प्राप्त किया, तो ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम रखकर ब्रह्मा बाप को फॉलो कर कर्मातीत स्थिति को प्राप्त करना है। स्लोगन में बाबा बोले, सर्व प्राप्तियों से सदा संपन्न रहो तो सदा हर्षित, सदा खुशी और खुशनसीबी, खुशनसीब बन जाएंगे। सर्व प्राप्तियों से सदा संपन्न रहो तो सदा हर्षित, सदा खुशी और खुशनसीब बन जाएंगे। तो खुशनसीब कौन होते हैं? जो संपन्न हो, संपूर्ण हो, जिसे किसी चीज की आवश्यकता नहीं हो, वही खुशनसीब, हर्षित और सुखी रह सकता है। तो हम बच्चों का जो यह मर्जीवा जन्म है, इस जन्म में स्वयं भगवान हमें प्राप्त होते हैं और भगवान से हम सर्व प्राप्तियां करते हैं, सर्व संबंधों का सुख अनुभव करते हैं। तो फिर बड़े से बड़ी पहाड़ जैसी परिस्थिति भी हमें खेल लगती है और हम सदा स्वयं को संपन्न संपूर्ण अनुभव करते हैं। तो हमारा जीवन, बाबा कहते, सदा हर्षित, सदा खुशी, खुशनसीब दिखना चाहिए। चाल चलन, चेहरा, हाव भाव, बोल, सब कुछ संपन्न संपूर्ण होना चाहिए, जिस प्रकार देवी देवताओं का होता है। लवलीन स्थिति का अनुभव करो के लिए बाबा ने पॉइंट दिया, जिस समय जिस संबंध की आवश्यकता हो उसी संबंध से भगवान को अपना बना लो। दिल से कहो मेरा बाबा और बाबा कहे मेरे बच्चे। इसी स्नेह के सागर में समा जाओ। यह स्नेह छत्र छाया का काम करता है, हल्के, इसके अंदर माया आ नहीं सकती। जिस समय जिस संबंध की आवश्यकता हो उसी संबंध से भगवान को अपना बना लो। दिल से कहो मेरा बाबा और मेरा बाबा कहे मेरे बच्चे। इसी स्नेह के सागर में समा जाओ। यह स्नेह छत्र छाया का काम करता है, इसके अंदर माया आ नहीं सकती।
तो बाबा से सुबह अमृत बेले से लेकर रात तक हम बच्चों को ऐसी दिनचर्या बनानी है, अपने मन बुद्धि को ऐसा बिजी कर लेना है कि कोई भी समय हम बाबा के बिना ना रहें, हर समय बाबा हमारे साथ हो। बैठना, उठना, खाना, पीना, चलना, बोलना, संकल्प में भी बाबा हो तो ही हम बाप के प्यार अर्थात लवलीन स्थिति का अनुभव कर सकेंगे। क्योंकि हर संबंध हमें बाबा से प्राप्त करना है। एक भी संबंध यदि रह जाता है तो बाबा कहते उसमें आकर्षण होगा। तो किसी भी वस्तु से न्यारे बनने के लिए हर संबंध की अनुभूति एक पिता परमात्मा से हो, हर चीज के प्राप्ति का अनुभव एक पिता परमात्मा से हो। इसीलिए बाबा बार बार कहते किसी से कोई गिफ्ट ना लो, किसी से उपहार ना लो, किसी से किसी का कोई सामान यूज ना करो, क्योंकि तुम्हारी मन और बुद्धि उसमें अटकेगी। तो हर चीज बाबा के यज्ञ से लेना है, हर प्राप्ति बाबा से करना है, हर संबंध की अनुभूति बाबा से करना है, तो ही हम लवलीन स्थिति की अनुभूति कर पाएंगे, हल्के रह पाएंगे। उस पिता परमात्मा की संतान सुख के झूले में खुशनसीब बनकर झूल पाएंगे। आज मम्मा ने महावाक्य में कुछ पॉइंट दिए, उसका मनन करते हैं। मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य। किस्मत बनाने वाला परमात्मा, किस्मत बिगाड़ने वाला खुद मनुष्य है। किस्मत बनाने वाला परमात्मा है, किस्मत बिगाड़ने वाला खुद मनुष्य है। अब यह तो हम जानते हैं कि मनुष्य आत्मा की किस्मत बनाने वाला कौन है और किस्मत बिगाड़ने वाला कौन है। हम ऐसे नहीं कहेंगे कि किस्मत बनाने वाला बिगाड़ने वाला वही परमात्मा है। बाकी यह जरूर कहे, यह जरूर है कि किस्मत को बनाने वाला परमात्मा है और किस्मत को बिगाड़ने वाला खुद मनुष्य है। अब यह किस्मत बने कैसे और फिर गिरे कैसे, इस पर समझाया जाता है। मनुष्य जब अपने को जानते हैं और पवित्र बनते हैं और फिर वे फिर से वो बिगड़ी हुई तकदीर को बना लेते हैं, अब जब हम बिगड़ी हुई तकदीर कहते हैं तो इससे साबित होता है कि कोई समय अपनी तकदीर बनी हुई थी और फिर बिगड़ गई। अब वही फिर बिगड़ी तकदीर को परमात्मा खुद आकर बनाते हैं। अब कोई कहे परमात्मा खुद तो निराकार है, तो तकदीर को कैसे बनाएगा? इस समय समझाया जाता है निराकार परमात्मा कैसे अपने साकार ब्रह्मा तन द्वारा, अविनाशी नॉलेज द्वारा हमारी बिगड़ी हुई तकदीर बनाते हैं। अब यह नॉलेज देना परमात्मा का काम है, बाकी मनुष्य आत्माएं एक दो की तकदीर को नहीं जगा सकती। तकदीर को जगाने वाला एक ही परमात्मा है, तभी तो उन्हों का यादगार मंदिर कायम है। अच्छा, om shanti.
om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.